हेलो बच्चो आज हम सीखने वाले हैं चेन डूल चेन डूल काफी इंपोर्टेंट है हर एक्दाम के लिए चेन डूल में हमें करना क्या होता है जैसे अगर माल लीजिए हमें e की पावर x का डेरिवेटिव निकालना तो हमें पता है क्या होता है e की पावर x लेकिन अगर यहाँ पर x की जगा यह x स्टेंडर है अगर x की जगा पे कोई और फंक्शन आ जाए जैसे e की पावर x स्क्वार आ जाए तो हमें कैसे डिफ्रेंशियेट करना है जैसे sin x का डेरिवेटिव क्या होता है यह होता है simple cos 6 अगर यहाँ पर x ना आके अगर ऐसा आ जाए sin 3x का डेरिवेटिव क्या होगा तो हम कैसे करेंगे log x का डेरिवेटिव क्या होता है 1 by x होता है अगर यहाँ पर x की जगा पे कोई और फंक्शन आ जाए sin log sin x आ जाएगा तो हम कैसे करेंगे ये सब हम सीखने वाले हैं chain rule में जैसे हमें e की power x square का differentiation करना है तो हम सबसे पहले करेंगे e का derivative तो e का derivative क्या होता है as it is तो e की power x square का भी derivative हो जाएगा as it is और then क्या करना हमें into करके ये जो x की जगा पे कोई और function लिखा हुआ है उसको हमें further क्या कर देना differentiate x square को हमें further क्या कर देना है differentiate तो हमारा answer क्या हो जाएगा हमारा final answer हो जाएगा e raise to the power x square और x square का derivative हो जाएगा 2x यानि 2x e raise to the power x square ये इसका derivative हो गया चलो अब हम sin x का derivative cos x है लेकिन अगर हमारे से पूछ दे sin 4x का derivative क्या होगा तो हम इसमें chain rule का use करेंगे सबसे पहले हम sin का derivative करेंगे तो sin का derivative क्या होता है cos तो sin का derivative हम cos लिखेंगे 4x है तो 4x ही लिखेंगे तो sin 4x का derivative क्या हो जाएगा cos 4x इंटू करके x की जगा पे जो कोई अलग function लिखा हुआ है उसको हमें further क्या करना पड़ेगा differentiate करना पड़ेगा which is 4x का differentiation क्या होता है 4 तो answer हो जाएगा 4 cos 4x यह होता है chain rule और कुछ question लेके इसकी practice करते है जैसे हमें derivative करना है log sin x का अगर हमें log sin x का derivative निकालना है तो हम पहले दिखेंगे log का derivative क्या होता है 1 upon x तो सबसे पहले हम log का करेंगे तो log का derivative का 1 upon में यहाँ पर x था तो 1 by x यहाँ पर sin x है तो क्या हो जाएगा 1 by sin x लेकिन into करके हमें क्या करना पड़ेगा further जो x की जगा पे लिखा हुआ है उसे हमें differentiate करना होगा यादि हमें further sin x को क्या करना पड़ेगा differentiate तो हमारा answer आ जाए sin x का differentiation cos x upon me sin x which is cot x यह हमारा answer आ जाएगा चलिए अगर जैसे root x का derivative क्या होता है one upon me two root x लेकिन अगर आप root x ना कि अगर आपको ऐसा मिल जा है root sin x और हमें इसका derivative करना हो तो हम कैसे करेंगे तो पहले root का derivative करेंगे root का derivative क्या हो जाएगा one upon me two root यहाँ पर x था तो यहाँ पर क्या आ जाएगा sin x आ जाएगा लेकिन x की जगा पर यहाँ पर sin x लिखा हुआ तो chain rule के according आपको इसे further क्या करना पड़ेगा differentiate करना होगा sin x को में further differentiate करना होगा which is cos x upon me two under root sin x देखिए अब हम कुछ question को लेकर chain rule को एकदम अच्छे समझते हैं जैसे हमें पहला इसका differentiation निकालना है root x square plus three x plus one हमें इसका differentiation करना है तो chain rule हम लगाएंगे सबसे पहले हम करेंगे root का derivative root का derivative याद रखना होगा one upon me two root इसके अंदर जो भी लिखा होगा हमें वो लिखना होगा chain rule के according आपको यहां इसका further क्या करना पड़ेगा differentiation करना होगा x square plus three x plus one का फिर से आपको differentiation करना होगा x square का differentiation two x three x का differentiation three upon me two under root of x square plus three x plus one यह इसका answer आगया next question लेते है e raised to the power 10 inverse x का हमें derivative करना है तो सबसे पहले e का derivative करेंगे जिसका क्या होता है derivative as it is e का derivative बता as it is तो e raised to the power 10 inverse x का derivative भी क्या हो जाएगा e raised to the power 10 inverse x इंटू में आपको क्या करना पड़ेगा further इसे क्या करना पड़ेगा differentiate यानि के 10 inverse x को फिर से क्या करना पड़ेगा differentiate तो 10 inverse x का derivative बता 1 upon me 1 plus x square तो अन्तरा जागा e raised to the power 10 inverse x into 1 upon me 1 plus x square अब next question को लेते है sine x cube हमें इसका differentiation करना है तो हम सबसे पहले करेंगे sine का derivative तो sine का derivative क्या हो जाएगा cos x cube अब फिर से यहाँ पड़ x की जगा पे कोई और function लिखा हुआ है तो हमें इसे further क्या करना पड़ेगा differentiate यानि x cube को आपको फिर से differentiate करना पड़ेगा तो answer क्या आजाएगा 3 x square into में cos x cube again next question log x square plus 1 का हमें अगर differentiation करना है तो क्या होगा पहले अब देखिए अगर हमें log x square plus 1 का derivative करना है तो पहले हम log का derivative करेंगे log का derivative होता 1 upon x तो यह होजाएगा 1 upon me x square plus 1 into में फिर से हमें इसका क्या करना पड़ेगा differentiation यही है chain rule तो x square का derivative होजाएगा 2 x 1 का 0 upon me x square plus 1 हमें करना है under root 10 x का derivative तो under root 10 x पहले root का derivative होगा तो root का derivative होगा 1 upon में 2 under root 10 x अब फिर 10 x का derivative क्या हो जाएगा sec square x यह मैंने direct लिख दिया फिर हमारे पास है cos root x अगर हमें इसका derivative करना है तो पहले हम करेंगे cos का derivative which is minus sin root x है तो यहां भी लिखाएगा root x into में हमें क्या करना पड़ेगा फिर से root x का derivative करना पड़ेगा तो root x का हमें फिर से derivative करना है तो answer हो जाएगा minus sin root x root x का derivative क्या होता है 1 upon में 2 root x तो यह हमारा answer हो जाएगा अब देखेंगे next question हमारे पास है chain rule से करने के लिए हमें इसका differentiate करना हमें dy by dx निकालना है हमें dy by dx निकालना यानि इसे differentiate करना x की respect में तो आसानी से कर सकते हैं तो इसमें पहले हम करेंगे log का derivative तो log का derivative क्या हो जाएगा 1 upon में x plus under root 1 plus x square यह log का हो गया अब फिर into में हमें क्या करना होगा इसका derivative करना होगा तो x का derivative क्या हो जाएगा 1 डाडे क्लिक देता हूँ और फिर इस root का derivative क्या हो जाएगा 1 upon में 2 under root 1 plus x square और फिर into में हमें इसके अंदर वाले का derivative करना होगा 2x तो chain rule में कभी कभी 2 से 3 बार भी आपको rule apply करना पड़ जाएगा x plus में under root 1 plus x square इसको simplify करेंगे 2 से 2 cancel out हो जाएगा यह इधर चला जाएगा under root 1 plus x square plus में x upon में under root 1 plus x square यह पूरा time इससे cancel हो जाएगा तो हमारा answer आजाएगा 1 upon में under root 1 plus x square under root sin root x हमें इसका derivative करना है तो इससे हम अब direct करेंगे सबसे पहले root का derivative which is 1 upon 2 under root sin root x फिर into करके sin का derivative वो क्या हो जाएगा cos root x फिर into करके root x का derivative क्या जाएगा 1 upon में 2 root x यह हमारा final answer आजाएगा